दूसरों पर निर्भर रहने वाले लोग कभी खुश नहीं रह पाते हैं। इसलिए इस लाइक बनिये की अपनी जरुड़तों और इक्षाओं को स्वयम पूरा कर सके। कुछ थपड ऐसे होते हैं जो गाल पर तो नहीं लगते लेकिन आत्म सम्मान और रूह को भीतर तक चोट पहुचाते हैं। सीधे इंसान को कभी धोखा मत देना क्योंकि सीधे इंसान का जबाब उपर वाला तेड़े तरीके से देता है। दुनिया में बहुत कम लोग ही ऐसे हैं जो जैसे नजर आते हैं वैसे ही अंदर से होते हैं। मैंने जिन्दगी से पूछा कि तुम इतनी कठोर क्यों हैं। जिन्दगी ने हसकर कहा कि दुनिया आसान चीजों की कद्र नहीं करते। अच्छे इंसान जिर्फ अपने कर्म द्वारा ही पहचाने जाते हैं क्योंकि अच्छी बाते तो बुरे लोग भी कर लेते हैं। जिन्दगी में अगर कुछ खोना पड़े तो दो लाइन हमेशा याद रखना। जो खोया है उसका गम नहीं और जो पाया है वह किसी से कम नहीं। जो नहीं है वह एक ख्वाब है और जो है वह लाजबा। अच्छे इंसान की सबसे पहली और सबसे आखिरी निसानी यह है कि वह उन लोगों की भी इज़त करता है जिनसे उसे किसी किस्म के फायदे की उमीद नहीं होती दो पल की जिन्दगी है इसे जीने के सिर्फ दो उसूल बना लो रहो तो फूलो की तरह और बिखरो तो खुस्बु की तरह भरोसा जीता जाता है मांगा नहीं जाता यह वह दौलत है जिसे पाया जाता है कमाया नहीं जाता जो आपके साथ बुरे हैं उनके साथ ना अच्छे रहो ना बुरे सिर्फ उनसे दूर रहो पच्छी कभी अपने बच्चों को भविशे के लिए घोशले बना कर नहीं देने वह तो बस उन्हें उड़ने की कला सिखाते हैं जो चीज वक्त पर ना मिले वह बाद में मिले या ना मिले कोई फर्क नहीं पड़ता बहुत गिनाते रहे तुम औरों के गुर्दोस अपने अंदर जाक लो उड़ जाएंगे होई जरूरत से ज़्यादा वक्त और इजजद देने से लोग आपको गिरा हुआ समझने लगते हैं कोई हमारा बुरा करना चाहता है तो यह उसके कर्मों में लिखा जाएगा हम क्यों किसी का बुरा सुचकर अपना कर्म और वक्त दोनों बरबाद करें भरी जेब आपको कई गलत रास्तों पर ले जा सकती है लेकिन खाली जेब आपको जिन्दगी के कई मायने समझाती है जीवन में पस्तावा करना छोड़ो कुछ ऐसा करो की तुम्हें छोड़ देने वाले पस्ताएं प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट वार मोटिवेशन आपको जाएं